मूवी शुरू होती है और हम एक सुनसान आइलैंड को देखते हैं, जहांपर अजीबो गरीब जानवर होते हैं, जो एक मुर्दा जानवर को खा रहे होते हैं, तब वहाँ पर एक डाइनासोर आता है उसे देख, छोटे जानवर पानी में भाग जाते हैं, उसमें से एक जानवर को डाइनासोर पकड़ लेता है, मगर तब अचानक समुद्र में से एक बहुत बड़ी शार्क आती है, जो डाइनासोर को खा जाती है, फिर हम प्रजेंट में आते हैं, यहां पर हम जोनास को देखते हैं, जो एक समुद्र के बीचों बीच चलती शीप के कंटेनर में होता है, इस शीप से वेस्ट केमिकल समुद्र में फेंका जारा होता है, जो गेर कानूनी है, जोनास इसकी जाँच करने और इसे रोकने के लिए आया है, जोनास शीप के कप्तान के केबिन में जाकर, जोनास को वहां से ले जाते हैं। जोनास की बेटी है। जोनास की बेटी है। जोनास की बेटी है, जोनास की बेटी है। फिर ये लोग माना वन जाते हैं जहां पर समुद्र में जाने के लिए सब्मरीन और उसके कंट्रोल है फिर हम उसी शार्क को देखते हैं जो कैद में थी वो कैद से भाग कर समुद्र में चली जाती है फिर जोनास उसकी बेटी और बाकी पांच लोग दो सब्मरीन लेकर समुद्र के नीचे जाते हैं ये लोग जब 20,000 फीट नीचे जाते हैं तब तक सब ठीक चल रहा होता है मगर तब अचानक रडार पर वो ही हाईची शार्क नजर आती है जो केद से भाग निकली थी वो इन लोगों का पीछा करती है ये स्पीड से थर्मोक लाइन पार करते हैं और नीचे जाते हैं मगर शार्क वहाँ पर भी इनका पीछा करती है ये लोग जब और नीचे जाते हैं तब वहाँ पर हाईची शार्क से भी बड़ी मेगालाडोन शार्क देखते हैं फिर ये लोग आगे जाते हैं जहां पर सब मेगा लाडोन शार्क एक साथ होती है मगर जब ये लोग आगे जाते हैं तब वहाँ पर इनका एक सबमरीन मिलती है और इसमें लोग भी होते हैं फिर हम इस सबमरीन में देखते हैं जिसमें एक आदमी बैठा होता है, जिसका नाम मोंटेस है और उसके साथ दो और भी लोग होते हैं, जो नीचे होल करके explosive लगा रहे होते हैं, तब मोंटेस इन लोगों को देख लेता है और ब्लास्ट कर देता है, जिसमें जोनास और उसकी dive का connection fail हो जाने की वज़ा से सब लोग चिंतित थे, फिर James rescue submarine ready करने कहता है, मगर जब उनकी team member rescue submarine चेक करती है, तो पता चलता है कि rescue submarine की battery किसी ने खराब कर दी है, और उसका control board भी, वो James को बताती है कि ये ठीक नहीं हो सकती है, फिर जोनास अपनी सबमरीन में किसी तरह light चाल हो जाता है, और James को जोनास से connectivity मिल जाती है, फिर James वाना जोनास को पूरी बात बताता है कि हम तुम्हें rescue नहीं कर सकते हैं, फिर जोनास कहता है कि हम dive shoot पहन कर चलेंगे और C4 station तक जाएंगे, मगर इस suit में एक परिशानी थी, और वो ये थी कि dive shoot में दो घंटे का ही oxygen था, और यहां से C4 station तक की दूरी 3 km की है, इसलिए जोनास यही रास्ता अपनाता है क्योंकि और कोई दूसरा रास्ता नहीं था, और जोनास को उनकी दूसरी सबमरीन भी ढूननी थी, जिसमें जूमिंग और दूसरे team member थे, फिर ये तीन लोग जोनास, उसकी बेटी और साल ये सब लोग station की ओर आगे बढ़ते हैं, जब ये लोग आगे चलते हैं, तब उनमें से एक member जिनका नाम Lance था, वो कहीं गायब हो जाता है, ये लोग इसे ढूंडते हैं, मगर तब Lance का shoot मिलता है, तो ये लोग समझ जाते हैं कि इसकी मौत हो चुकी है, ये लोग आगे चलते है मगर आगे एक घाटी आती है, जिसमें खतरनाक और खूंखार समुद्री जानवर रहते हैं, इन लोगों को इन से बचकर station तक पहुँचना है, और इन लोगों को अब एक किलोमीटर ही चलना है, जब ये लोग station पहुँचने वाले होते हैं, तब इन पर छोटे फूतीले ज इस हमले में साल की मौत हो जाती है, वो शार्क का निवाला बन जाती है, बाकी के लोग station के अंदर तो चले जाते हैं, मगर कर्टीस के शूट के हेलमेट का गिलास क्रिक हो जाने की वज़ा से गलास भट जाता है, जिसकी वज़ा से कर्टीस की भी मौत हो जाती है, ये लोग उस स्टेशन में जाते हैं स्टेशन में इन लोगों को कई सारी चीज़े मिलती हैं इलीगल माइनिंग और जूमिंग की टेकनोलोजी वाले डाइव सूट भी मिलते हैं फिर ये लोग पोर्ट ढूनते हैं जिसे ये लोग उपर जा सके वगर जब ये पोर्ट के पास जाते हैं तब उस पोर्ट के सारे कंट्रोल जूमिंग की टीम मेंबर जेश के पास होते हैं और ये उस मौन्टेश की टीम के लिए काम करती है और रेस्क्यू सबमरीन भी इसीने खराब की थी और इसने जूमिंग को धोखा दिया Montes और Jazz जिसके लिए काम करते हैं उसका नाम Dees Call है जिसने जूमिंग की सब टेकनोलोजी चुरा कर समुद्र में illegal mining करती है Fear Jazz इन लोगों को एक dive में lock कर देती है तो इनको बचाने के लिए Jonas dive से बाहरा कर control room तक पहुँच जाता है तो वहाँ पर इसे Montes मिलता है दूसरी तरफ जूमिंग, जोनास की बेटी मेंग और रिगस ये तीनों पोर्ट में बंद थे और पोर्ट में जेस पानी छोड़ देती है जिसे ये लोग दरवाजा खोलने की कोशिश करते हैं दूसरी तरफ जोनास और मॉंटेस दोनों के बीच में लड़ाई होती है जोनास मॉंटेस को जकमी कर देता है और किसी तरह पोर्ट का दरवाजा खोल देता है जिसे उन तीनों की जान बच जाती है दुसरी और जेस और डी स्कोल दोनों शूटर्स की टीम मानावन पर भेजती है मानावन पर कंट्रोल करने के लिए जो जेम्स के हाथ में है और जेम्स को भी पता चल जाता है कि रेस्क्यू सबमरीन जेस ने खराब की थी जेम्स डीजे को भी वो CCTV फुटेज दिखाता है जिसमें जेस्स सबमरीन में छेड़ खानी कर रही होती है और ये चारों जोनास, जूमिंग, रिगस और जोनास की बेटी मेंग सब एक सबमरीन से उपर जाने के लिए निकलते हैं और मनावन पर शूटर और जेस आते हैं तो यहाँ पर जेम्स और डीजे दोनों मिलकर इन सब को इलेक्ट्रिक शौक देते हैं जोनास और बाकी के लोग भी उपर पहुँचते हैं तो उनको भी पता चल जाता है कि यहाँ पर शूटर है यह सब इन से बचकर जेम्स और डीजे को ढूंडते हैं जेम्स और डीजे दोनों इन शूटरों से बचकर भागते हैं और आखिर में जेम्स और डीजे दोनों को जोनास और जूमिंग भी मिल जाते हैं यह सब मिलकर बहुत खुश होते हैं और मॉंटेस भी किसी तरह उपर आता है और मानावन में जाता है और जैस से मिलता है जैस डीस कॉल से फोन से बात करती है और उपर रिगस और जोनास की बेटी दोनों बोड तैयार करते हैं ये दोनों, तीन मेग शार्क को मनावन तरफ आती देखते हैं मानावन में नीचे बड़े-बड़े बुलेट प्रूफ क्लास लगे हुए हैं वहाँ पर जैस और मॉन्टेस दोनों खड़े होते हैं मगर मेग शार्क वहाँ पर हमला करती है जिसे क्लास टूट जाता है और जेस मेग शार्क का निवाला बन जाती है और मॉन्टेस बच जाता है दूसरी और जोनास का ग्रुप एक बोट में मानावन से निकल जाता है और ये लोग धीरे-धीरे मेग शार्क से बच कर निकलते हैं आगे एक आईलैंड आता है जिसका नाम फन आईलैंड है वहाँ पर मगर इस आईलैंड पर इन लोगों से पहले मोंटेस और डिसकोल शूटरों के साथ पहुंच जाते हैं मगर यहाँ पर वो छोटे फुर्तीले जानवर इन शूटर पर हमला करते हैं और गन की आवाज से आईलैंड पर भाग दोड मत जाती है और तीन मेग शार्क भी इस आईलैंड पर आ जाती है दूसरी और वो छोटे फुर्तीले जानवर मोंटेस के शूटरों को मार देते हैं और हेलिकॉप्टर में डीसकॉल अकेली बची थी मगट डीसकॉल को भी छोटे फुर्तीले जानवर मार देते हैं और इस आईलैंड पर कम्यूनिकेशन मोंटेस ने ठप कर दिया था इसलिए किसी को फोन भी नहीं लग रहा था डीजे और रिगस दोनों मदद के लिए फोन ढूंडते हैं और जोनास सी बाइक लेकर मेग शार्क को आईलैंड से दूर भगाने के लिए जाता है जूमिंग और जेम्स दोनों छोटी गाड़ी लेकर हेलिकॉप्टर चुराने जाते हैं जोनास किसी तरह एक मेग शार्क को मार देता है दूसरी और जेम्स और जूमिंग दोनों जब हेलिकॉप्टर चुराने जाते हैं तो वहाँ पर छोटे फुर्तीले जानवर हेलिकॉप्टर के आसपास होते हैं जूमिंग इनको भगाने की कोशिश में काफी परिशान हो जाता है और आखिर में दोनों हेलिकॉप्टर चुराने में कामियाब होते हैं वहाँ पर मेग शार्क तो थी मगर एक दूसरी आफ़त आचुकी थी एक बहुत बड़ा ऑक्टोपस भी वहाँ आ गया था और जोनास के पीछे एक मेग शार्क थी और वो भी जहां ऑक्टोपस था वहाँ पर आती है और मोंटेस भी गन लेकर जोनास का पीछा करता है तो जोनास उसे मेग शार्क के मुह में धकेल कर मौन्टेस का खेल खत्म कर देता है दूसरी ओर जूमिंग भी ओक्टोपस को बम के धमाके से कमजोर कर देता है और कमजोर हो जाने की वज़े से ओक्टोपस मेग शार्क का नीवाला बन जाता है और जूमिंग जब जेम्स को बचाने जाता है तो वहाँ पर दूसरी मेग शार्क आती है जो उसे भी जोनास किसी तरह खत्म कर देता है ये लोग तैर कर बीच पर जा रहे होते हैं तब एक और मेग शार्क आती है इसको आते देख जूमिंग उसे पहचान लेता है वो उसकी पालतू हाईची मेग शार्क थी जो जूमिंग ने उसे छोटी थी तब से पाला था और जूमिंग उसे इशारे से सिगनल देता है तो समझ जाती है इस बार भी जूमिंग ने वैसा ही किया उसने डिवाइस से उसे इशारा दिया जो हाईची ने उसे समझ लिया और वहाँ से चली गई फिर सब लोग मील कर ठ्रिंक पीते हैं सब सही सलामत बच गए इसी खूशी में